हेलो दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर कर दीजिएगा ताकि मेरी जो भी वीडियो आए इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन के जरिए मिल सके और आप उसे देख सकें।
कल की वीडियो में हमने फ्रिंज की चौड़ाई वाला सवाल पढ़ लिया था, दीप्त फ्रिंज की चौड़ाई कैसे निकालनी है और अदीप्त फ्रिंज की चौड़ाई कैसे निकालनी है, ठीक है। तो दोस्तों ये तीन नंबर में आता था, ठीक है। तो कल के वीडियो में हमने Set-1 का आधा से ऊपर अधिक पढ़ लिया है, ठीक है। अब उसकी आगे का कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। दोस्तों अगर आपने वो वाला सेट का हल नहीं देखा, पहले सेट का अभी पहला पार्ट नहीं देखा है तो वीडियो आप जाकर देख लें मेरे ही चैनल पे, ठीक है। इसी चैनल पे क्लिक करके जाकर देख लें, विजिट करके, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग का ड प्रश्न आता है, ठीक है, उसके बाद ड आता है, ठीक है। एक अनंत लंबाई के समान रूप से आवेशित सीधे तार का रैखिक घनत्व, रैखिक आवेश घनत्व ten into ten to the power ऋण एट कूलाम प्रति मीटर है। तार से दो सेंटीमीटर लंबवत दूरी पर उत्पन्न विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए रेखीय आवेश घनत्व दिया है, ठीक है, लैम्डा, लैम्डा बराबर कितना दिया है, दस गुणे दस के घात ऋण आठ। इसको हम दस के घात ऋण सात भी बोल सकते हैं अगर इसको गुणा कर दे तो, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए तार से दो सेंटीमीटर लंबवत दूरी पर दूरी दिया है आर, ठीक है, तो आर बराबर दो सेंटीमीटर। अब इसको मीटर में चेंज कर लेंगे, मीटर में चेंज करेंगे तो दो गुणे दस के घात ऋण दो मीटर हो जाएगा। दोस्तों वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता बराबर कितनी होती है, ई बराबर one upon two pi epsilon naught into lambda बटा आर। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान देखिए, ध्यान दीजिएगा, हम लोग को, को मान मालूम है one upon four pi epsilon naught का, ठीक है, लेकिन यहाँ पे वन अपॉन क्या दिया है, one upon two pi epsilon naught. अगर ऊपर नीचे हम लोग दो से गुणा कर दे, ऊपर नीचे दो से क्या करें, गुणा कर दे, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे तो चार हो जाएगा, लेकिन एक दो बचेगा तो वहाँ पे ऊपर की दो यहाँ पे लिखा गया, मतलब दो लेमडा यहाँ पे लिखा गया। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे टू लेमडा कैसे हुआ है, यहाँ पे फोर पाई एप्सिलॉन not कैसे हुआ है, ठीक है। अब इसका आपको मान मालूम ही है कि नौ गुणे दस के घात नौ होता है, तो यहाँ पे रख लिया गया है, और टू इंटू टू, ठीक है, और ये लेमडा का मान और यहाँ पे आर का मान, ठीक है। अब इसी को मान को रख के हमने हल किया है, तो हम लोग का आंसर आता है ई बराबर नौ गुणे दस के घात चार न्यूटन प्रति कूलाम, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे अपन वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या आती है, नौ गुणे दस के घात नौ न्यूटन प्रति कूलाम, ओके दोस्तों। अब पांचवा का क पे आते हैं, ठीक है। पांचवा का क ये भी तीन नंबर में आता है।
किरचॉफ के वैद्युत परिपथ संबंधित नियमों की सहायता से संतुलन अवस्था में वाटहीन व्हीटस्टोन सेतु के लिए सूत्र P बटा Q is equal to R बटा एस प्राप्त कीजिए। पी क्यू आर तथा एस चारों भुजा के प्रतिरोध हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सिद्ध करना है किरचॉफ के नियमों का संबंधित, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए उत्तर में क्या लिखा गया है, मतलब पहले तो हम लोग जान जाएंगे कि वाइट व्हीटस्टोन सेतु क्या है, इसके बारे में थोड़ा सा लिख देंगे, ठीक है। तो क्या लिखेंगे, इंग्लैंड के वैज्ञानिक व्हीटस्टोन ने व्हीटस्टोन ने चार प्रतिरोध को जोड़कर एक विशेष प्रकार के परिपथ बनाया जिसे व्हीटस्टोन सेतु कहते हैं। इसमें चार प्रतिरोध पी क्यू आर एस को श्रेणी क्रम में जोड़कर एक चतुर्भुज बनाते हैं। बस इतना ही लिखना है। दोस्तों ये पूछ देता है व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत लिखिए, तो दोस्तों यहाँ पे सिद्धांत भी दिया गया है। अगर ऐसे पूछ रहा है कि सिद्ध कीजिए पी क्यू पी बटा क्यू बराबर आर बटा एस को मतलब सूत्र प्राप्त कीजिए, तो आपको ये पूरा लिखना पड़ेगा, ठीक है। सिद्धांत पे अगर केवल सिद्धांत पूछ रहा है दो नंबर में या फिर तीन नंबर में तो आप लिख सकते हैं, दो नंबर में कभी कभी पूछता है, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, ठीक है। दोस्तों देखिए सिद्धांत क्या है, जब कुंजी के वन को दबाकर सेल से धारा आई प्रवाहित की जाती है, कुंजी के वन को जब दबाते हैं तो सेल में क्या होती है, धारा प्रवाहित होगी। जब जैसे कि मान लीजिए बटन अगर हम कोई दाब रहे हैं, कुंजी क्या हम लोग का बटन ही है, जैसे स्विच होता है, अगर दाबेंगे तभी तार में धारा प्रवाहित होती है और तभी हम लोग का बल्ब जलता है। वही चीज़ है, कुंजी के वन में के वन को जब दबाकर सेल में धारा आई प्रवाहित की जाती है तो धारा आई संधि ए पर I one तथा आई टू में विभक्त हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए दो मतलब यहाँ पे आपको देखेंगे तो संधि ए यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो हिस्सा गया है, एक क्या मतलब देखिए एक ऐसे मतलब है और एक इधर गया है और नीचे गया है। तो जाहिर सी बात है जब आई यहाँ पे हम दे रहे हैं धारा तो इधर जाएगा तो हम लोग का आई टू हो जाएगा, यहाँ पे I one हो जाएगा। तो वही चीज़ है कि मतलब धारा विभक्त हो जा रही है, विभक्त हो जा रही है किस रूप में, तो I one व आई टू के रूप में, ठीक है। तो वही चीज़ लिखा गया है, ठीक है। धारा I one प्रतिरोध पी से होकर तथा धारा आई टू प्रतिरोध आर से होकर प्रवाहित होता है, यानी कैपिटल आर रहेगा, ठीक है। यहाँ पे स्मॉल are लिख दिए हैं तो कैपिटल आर लिख लीजिएगा, ठीक है, प्रवाहित होता है। अब क्या हो रहा है, संतुलन की अवस्था में विकर्ण बी डी, बी डी क्या हो रहा है, बी डी से कोई धारा नहीं प्रवाहित होती है, अतः प्रतिरोध क्यू व यस में क्रमशः धारा I one व आई टू बहती रहती है, बहती है। तो किरचॉफ के द्वितीय नियम से क्या करेंगे, बंद पास ए बी डी ए में, ठीक है, बस आपको बहुत छोटा है, बहुत आसान सिद्ध करने वाला, आपको केवल सिद्धांत लिखना है उसके बाद इतना। तो बंद पास ए बी डी ए में क्या करेंगे, I one P minus I two बराबर are is equal to zero, तो I one P is equal to I two R, इसको समीकरण एक मान लेंगे।
बंद पास बी सी डी बी में क्या होगा, I one Q minus I two S is equal to zero, तो I one Q बराबर आई टू यस। अब दोस्तों समीकरण एक भागे दो कर देंगे, यानी क्या हो जाएगा, देखिए तो I one से I one cut जाएगा, आई टू से आई टू कट जाएगा, ठीक है। तो आपका पी बटा क्यू और आर बटा एस सिद्ध हो जाएगा, ठीक है। काफ़ी ईजी है और काफ़ी छोटा है, तो आप इसको आसानी से याद भी कर लेंगे और समझ भी लेंगे और लिख भी लेंगे, ठीक है। आपको कुछ करना नहीं है यहाँ पे, तो आपको पॉइंट समझ में आ गया होगा। किरचॉफ का नियम पढ़ेंगे ना तो ये सभी चीज़ें बताई जाएंगी, उसमें कैसे जोड़ा जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो दोस्तों आपको सिद्धांत थोड़ा बड़ा ध्यान में रखना है, ठीक है। जब आप चित्र देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ओके। अब दोस्तों जान लेते हैं वैद्युत अनुनादी किसे कहते हैं। श्रेणी अनुनादी परिपथ की सहायता से अनुनादी आवृत्ति के व्यंजक प्राप्त कीजिए। तीन नंबर का सवाल है, ध्यान दीजिएगा। वैद्युत अनुनादी जब प्रेरणा प्रतिघात एक्सएल तथा धारिता एक्सी बराबर होता है तो यह स्थिति वैद्युत अनुनादी वैद्युत अनुनाद अनुनाद कहलाती है, ठीक है। यहाँ पे लग रहा है दो बार अनुनाद हो गया तो एक बार होगा वैद्युत स्थित वैद्युत अनुनाद अनुनादी कहलाती है, ठीक है, अनुनाद कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक अनुनाद काट लीजिएगा, यहाँ पे दो अनुनाद हो गया, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे थोड़ा देख लीजिएगा, यहाँ पे दो बार लिखा गया, ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान नहीं दिया गया, तो बस इतना ही, यह तो स्थित वैद्युत अनुनाद कहलाती है, ठीक है। अब दूसरा देख लेते हैं दोस्तों क्या हुआ है, श्रेणी अनुनादी परिपथ किसे कहते हैं, ठीक है। तो श्रेणी अनुनादी क्या होता है देख लेते हैं। जब किसी प्रत्यावर्ती एलसीआर परिपथ में प्रेरणा प्रतिघात एक्सएल धारिता प्रतिघात एक्सी के बराबर होता है तो उस परिपथ को अनुनादी परिपथ कहते हैं। श्रेणी अनुनादी परिपथ क्या होता है कहते हैं। अब श्रेणी अनुनादी परिपथ वह परिपथ है जिसमें आरोपित वोल्टेज की आवृत्ति परिपथ की स्वाभाविक आवृत्ति के बराबर होती है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं चित्र यहाँ पे बना है, ठीक है। अनुनाद के लिए एस एल, जैसे कि यहाँ पे आपको बताया हूँ कि प्रेरणा प्रतिघात और धारिता प्रतिघात एक्सियल मतलब एक्सी क्या है, बराबर है। तो यहाँ पे लिखा गया है एक्सएल बराबर एक्सी, तो एक्सएल का क्या होता है ओमेगा एल, और एक्सी का क्या होता है एक बटा ओमेगा सी। तो वही चीज़ यहाँ पे लिख दिया गया है। अब ओमेगा एल का मान यहाँ पे डाल दिया गया है और यहाँ पे इसका मान, ठीक है, जो कि इसमें से डाल दिया गया है, लिख दिया गया है। तो जहाँ एफ क्या है, आवृत्ति है, एफ बराबर कितना होता है एक बटा four pi square into L into C, ठीक है। तो बस इतना ही लिखना है, ठीक है। ओमेगा का मान होता है टू पाई एफ, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है।
तो ओमेगा का मान क्या होता है, टू पाई एफ। तो दोस्तों एक चीज़ और देखेंगे तो थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है, टाइपिंग करने में थोड़ा सा ऊपर नीचे नहीं होता है, टाइपिंग सही होता है लेकिन PDF बनाते ही ऊपर नीचे अंक हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बारह दिख रहा होगा, इसीलिए कहते हैं वीडियो पूरा ध्यान से देखिए ताकि आपको समझाऊं तभी आप समझ लें, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बारह है, ठीक है, तो बारह नहीं रहेगा, एक बटा टू पाई एफ सी होगा, ठीक है, एक बटा टू पाई एफ सी। अब देखिए टू पाई एफ सी, अब इन्हीं चीज़ों को ना हम लोग इधर भेजे, ठीक है, टू पाई एल को, टू पाई एल को हमने क्या भेजा, इधर भेजा है, तो वही दो दो ना चार हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे four pi square into L into C हो गया और एफ उधर ही रह गया, तो यानी कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। दोस्तों मैं बता दूं कि आप लोगों को मैं PDF दे रहा हूं व्हाट्सएप के ज़रिए, ठीक है। तो आपको केवल फिफ्टी रुपीज़ पेमेंट करने होंगे, तो मैं आपको ग्रुप में जोड़ दूंगा, जैसे जैसे मतलब PDF बनती जाएंगी वैसे वैसे भेजते जाएंगे। और दोस्तों आपको बता दूं सातों सेट का हल बन गया है PDF में, अगर आपको चाहिए तो अभी से ले लीजिए, अभी से पढ़िए, ठीक है। ऐसे मान लीजिए हम आधे घंटे का वीडियो डाल रहे हैं तो आप जब कल होगा तब न देखेंगे आधे आधे घंटे का। तो मान लीजिए अगर आपको पास PDF रह रहा है तो आप चाहें तो उसको एक घंटे दो घंटे लगातार पढ़ सकते हैं, यानी पूरा सेट एक दिन के अंदर ही पढ़ लेंगे आप, ठीक है। ऐसे मैं आधे आधे करके डाल रहा हूँ, तो इसलिए हमको नेट चार्ज दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, नेट हम लोग का ख़त्म हो जाता है, इसी वजह से हम ना पूरा सेट हल नहीं करा पाता हूँ, ठीक है। तो इसलिए पार्ट वाइज डालता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए आप परेशान नहीं न होइएगा, ठीक है। अगर आपके पास फ़ोन पे गूगल पे है तो पचास रुपये पेमेंट करके PDF ले लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, और देख लीजिए कैसे बना है। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वहाँ से पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट देख सकते हैं उसका सैंपल, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग का नेक्स्ट आता है ग, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक प्राप्त कीजिए जबकि प्लेटों के बीच आंशिक रूप से परावैद्युतांक भरा हो, परावैद्युत पदार्थ रखा है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एक्स और वाई क्या है हम लोग का, समांतर प्लेट की संधारित की धारिता का व्यंजक, यानी समांतर प्लेट की संधारित्र है, ठीक है, एक्स वाई, ठीक है। और इसके बीच में जो ये भरा है टी मोटाई का, तो ये हम लोग का क्या है, परावैद्युतांक पदा-, पदार्थ है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखे हैं, माना एक्स व वाई, एक्स वाई क्या है, समांतर प्लेट है, ठीक है, एक दूरी से मतलब समान दूरी पर रखा गया है तो इसको समांतर बोलेंगे, जैसे कि एक से मतलब एक दूसरे के समांतर रखा गया है तो ठीक है, तो इसको समांतर बोलेंगे। और ये प्लेट है और इन प्लेट का नाम क्या है, तो संधारित, तो वही चीज़ लिखा गया है, माना एक्स व वाई समांतर प्लेट संधारित्र की दो प्लेटें हैं, जिसके बीच की दूरी डी है। माना संधारित्र को संधारित दो प्लेटों के बीच में किसी परावैद्युतांक पदार्थ की पट्टी जिसका परावैद्युतांक के है तथा मोटाई टी है। बस यही चीज़ लिखा गया है, ज़्यादा कुछ लिखा नहीं गया है, फिगर के बारे में ही लिखा गया है। प्लेटों के बीच वायु दूरी डी माइनस टी है, मतलब जो हवा है जो बीच का खाली है वो क्या है, डी माइनस टी है। अब दोस्तों यहाँ पे लिख लेंगे, अतः प्लेटों के बीच वायु में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर अपसाइलन, मतलब ई बराबर क्या होता है, ई बराबर सिग्मा बटा अपसाइलन नॉट, सिग्मा का मान क्यू बटा ए रख लेंगे, बात खत्म, नीचे आएंगे। तथा परावैद्युतांक पदार्थ में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई बराबर क्यू अपॉन ए के ई नॉट, मतलब अपसाइलन नॉट, ठीक है। ई बराबर क्या हो गया, क्यू अपॉन ए के अपसाइलन नॉट, ठीक है। तो परावैद्युतांक पदार्थ भरा है तब, क्योंकि अब देख लीजिए परावैद्युतांक हम के से डिनोट करते हैं ना, परावैद्युतांक क्या है हम लोग का के है, तो यहाँ पे जो निकाले हमारा क्या आया है Q upon A epsilon naught, और क्यू अपॉन ए मान किसका है, सिग्मा का मान है, ठीक है। तब मान लीजिए जब हम परावैद्युतांक पदार्थ में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, इसी सूत्र में केवल के से गुणा कर देंगे, तो वही चीज़ यहाँ पे हुआ है, ई बराबर क्यू बटा ए के अपसाइलन नॉट, ठीक है। प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र ई दूरी, मतलब प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र ई दूरी क्या है, डी माइनस टी में है, तथा वैद्युत क्षेत्र ई दूरी टी में है, मतलब ई में है और डी माइनस टी में भी है, ठीक है। तब देखिए अतः प्लेटों के बीच वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता भी बराबर E into D minus T plus E into T, ये हो गया। अब भी बराबर क्या होगा, ई का मान रख लेंगे क्यू बटा A epsilon naught D minus T, और फिर ई का मान एक और रख लेंगे जो परावैद्युतांक वाला है वो रख लेंगे Q upon A के अपसाइलन नॉट बटा टी। दोस्तों अब यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे Q upon A epsilon naught common हो सकता है, तो हमने कॉमन कर लिया है, और D minus T plus K upon T, बस यही चीज़ लिख दिया है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिएगा PDF बनाते समय एक और यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, जो यहाँ पे भी है कैसे ऊपर भाग गया, तो सी बराबर क्या होता है क्यू अपॉन भी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्यू अपॉन भी होता है, तो बस वही चीज़ है जो भी का मान हम लोग का यहाँ पे आया है क्यू अपॉन भी, तो यहाँ पे भी का मान रख लिया गया है। थोड़ा सा लॉजिक लगा सकते हैं, आप समझ जाएंगे, ठीक है।
तो बस ये चीज़ है हम, तो बस वही भी का मान यहाँ पे रख लिया गया है, तो क्यू से क्यू कट गया है और जो ए एप्सिलॉन not है वो हम लोग का क्या हुआ है, ऊपर चला गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ऊपर चला गया है। तो बस इसी का मान फैरड में लिख देते हैं, बस यही हम लोग का है। अब बस यहाँ पे तीन स्थितियाँ आ जाती हैं। आपको जैसे पूछा है ना कि पूरा आंशिक मतलब पूरा पदार्थ भरा हो परावैद्युतांग, ठीक है, समांतर प्लेट संधारित्र में पूरा पर, पूरा परावैद्युतांक पदार्थ भरा हो तो, तो वही चीज़ लिखा गया है यहाँ पे। यहाँ पे देखिए, जब अब प्लेटों के बीच परावैद्युतांक पदार्थ न हो अर्थात टी बराबर जीरो, मतलब परावैद्युतांक पदार्थ हो ही ना, एकदम ना हो, यानी टी बराबर जीरो हो, तब क्या होगा? तो टी बराबर जब हम लोग जीरो रख लेंगे तो केवल क्या आएगा हम लोग का, सी बराबर A epsilon naught upon D आएगा। यदि प्लेटों के बीच पूरे स्थान में परावैद्युतांक पदार्थ भरा हो अर्थात टी बराबर डी, बस हम लोग को यही ज्ञात करना था। क्वेश्चन में क्या बोला था, ये वाला दूसरा पॉइंट जो है ना वही बोला था। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ लेंगे, समांतर प्लेट संधारित्र की धारिता का व्यंजक प्राप्त कीजिए जबकि प्लेटों के बीच आंशिक रूप से परावैद्युतांक भरा हो, ठीक है, आंशिक रूप से मतलब पूरा भरा हो, ठीक है, तो वही दो है हम लोग का। तो मतलब क्या हो जाएगा, D is equal to T, तो वहाँ पे टी के जगह पे हम लोग क्या करेंगे, डी रख लेंगे। तो जब टी माइनस टी करेंगे तो हम लोग का जीरो आ जाएगा, या फिर डी माइनस डी करेंगे तो भी, भी जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे D upon K, D upon यहाँ पे T upon D upon D हो जाएगा, तो यानी कि वन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा हम लोग का, डी केवल बचेगा, मतलब केवल टी बचेगा, ठीक है। और टी कैसे बचेगा, तो यहाँ पे आपको एलसीएम द्वारा बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का आ गया मान, ठीक है। तो ए के एप्सिलॉन नॉट अपॉन टी। अगर मान लीजिए तीसरा पॉइंट क्या कर रहा है, यदि प्लेटों के बीच टी मोटाई की धातु की पट्टी हो अर्थात के बराबर इनफाइनाइट, तो हम लोग का के बराबर अगर इनफाइनाइट होगा तो वहाँ पे जीरो हो जाएगा, मतलब वो खत्म हो जाएगा। तो केवल क्या बचेगा, ए बटा epsilon naught upon D upon minus T, बस यही बचेगा। तो दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अपवर्तनी खगोलीय दूरदर्शी का किरण आरेख बनाइए जबकि अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम पर बनता है। इस स्थिति में आवर्धन क्षमता का सूत्र ज्ञात कीजिए। आवर्धन क्षमता का सूत्र, तो दोस्तों यहाँ पे चित्र देख लीजिएगा, ऐसे ही बनता है। आगे बढ़ते हैं। आवर्धन क्षमता के लिए सूत्र जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनती हो, यानी जब इसको आप चित्र द्वारा समझेंगे ना, कॉपी में लिख के या फिर PDF अगर ले लेते हैं तो आप इसको, अभी मान लीजिए हम वीडियो बना रहे हैं तो सिक्सटीन रेशियो नाइन साइज में बना रहे हैं। अगर इसको आप एटीन रेशियो नाइन में मतलब ये हमारा हॉरिजॉन्टल वर्टिकल साइज में अगर आप देखेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। तो ऐसे कट कट के आ रहा है ना, तो इसलिए हम थोड़ा सा समझा नहीं पाएंगे, बट आप समझ लेंगे, ठीक है। तो आइए, अगर ये चीज़ आप मान लीजिए इंपॉर्टेंट है तो आप इसको किताब में भी खोज सकते हैं, आप देख सकते हैं कहाँ पे ये किताब में दिया है, वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा समझने के लिए पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं वैसे बता दे रहा हूँ, अगर हल्का फुल्का ना समझ में आए तो वहाँ पे किताब में जाकर आप पढ़ लेंगे तो ये बेटर हो जाएगा, मतलब और अच्छे से समझ में आ जाएगा। बाकी PDF लेने के लिए आप व्हाट्सअप पे पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजकर ले लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए त्रिभुज ए डैश ई बी में टेन बीटा बराबर beta is equal to A dash B dash बटा ए ई। ऐसे ही सेम टू सेम त्रिभुज A dash B dash O में टेन अल्फा बराबर alpha A dash B dash बटा ओ ए डैश। तो दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता होती है एम बराबर अल्फा बटा बीटा, तो बस अल्फा बटा बीटा का मान रख लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं एम बराबर रख लिया गया है। तो यहाँ पे ए डैश बी डैश से ए डैश बी डैश कट जाएगा, तो बचेगा क्या है ओ ए डैश ओ बटा ए डैश ई। अब ए डैश ओ हम लोग का क्या है इसमें देख लेंगे, कहाँ है ए डैश और कहाँ है ओ, ठीक है। तो गाइस हम लोग का ए डैश है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ए डैश है हम लोग का, ये चीज़ हम लोग का ए डैश है, ठीक है। अब यहाँ से ओ हम लोग का क्या है, ये है, तो यहाँ पे क्या है एफ जीरो, ठीक है। तो एफ जीरो यहाँ पे लिखा गया होगा, देखिए यहाँ पे एफ जीरो लिख दिया गया है, यहाँ पे एफ जीरो। अभी हम लोग का ए डैश ई क्या है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ए डैश ई, यहाँ पे ए डैश है और ये हम लोग का ई है, तो माइनस यू ई, ठीक है। तो U E minus U E, तो वही वही चीज़ लिखा गया है, यम बराबर माइनस एफ जीरो बटा यू ई, इसको समीकरण एक मान लिया गया है। जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी डी पर बनता है तब प्रतिबिंब A double dash B double dash की नेत्रिका लेंस से दूरी कैपिटल डी है, अर्थात V is equal to minus D, U is equal to minus U E तथा F is equal to F E। तो लेंस के सूत्र से एक बटा एफ बराबर एक बटा भी माइनस एक बटा यू से, तो एफ के जगह पे क्या लिख लेंगे एफ ई, अब इक्वल टू भी बराबर क्या लिख लेंगे माइनस डी, अब यू के जगह पे माइनस यू ई लिख लेंगे। तो यहाँ पे देखिए माइनस यू ई और यहाँ पे माइनस है तो ये प्लस में हो जाएगा, बाकी ये चीज़ इधर आ जाएगा। तो दोनों पक्षों में एफ जीरो से गुणा करने पर, एफ नॉट से गुणा करेंगे जब दोनों पक्षों में, तो हम लोग का ये चीज़ आ जाएगा, ठीक है।
तो बस वही चीज़ हो गया। तो बस इसको इधर की ओर भेज देंगे। अब एफ जीरो बटा एफ ई ऐसे लिख देंगे। जब कॉमन लेंगे तो हम लोग का क्या होगा, वन। जब इसको एफ जीरो बटा एफ ई को यहाँ से ये चीज़ जब यहाँ पे कॉमन ली है तो हम लोग का क्या हो गया, ये वन हो गया है और इसमें एफ जीरो तो कट गया है, यहाँ पे एफ ई लिखा गया है, ठीक है, ताकि फिर इसको इसमें गुणा करेंगे तो वो कट के एफ जीरो आपका आ जाएगा, ठीक है। अब एफ जीरो बटा एफ यू ई का मान समीकरण एक में रखते हैं। यहाँ पे देखिए जो हम लोग समीकरण एक माने थे यहाँ पे ये वाला समीकरण एक, तो एफ जीरो यानी एफ जीरो बटा यू ई का मान जब हम लोग रखेंगे तो माइनस इतना बराबर इतना आ जाएगा। यही हम लोग का मेन सूत्र निकालना था, तो यह हम लोग का आ गया, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा है अथवा किसी सूक्ष्म किसी संयुक्त सूक्ष्मदर्शी में 2.0 सेंटीमीटर फोकस दूरी का अभिदृश्यक लेंस तथा 6.25 सेंटीमीटर फोकस दूरी का नेत्रिका लेंस एक दूसरे से 15 सेंटीमीटर दूर पर लगे हैं। किसी वस्तु को अभिदृश्यक से कितनी दूर पर रखा जाए कि अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर पर बने। इसके लिए आवर्धन क्षमता की ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों हम लोग का दिया है एफ जीरो दो सेंटीमीटर, एफ ई दिया है six point two five centimetre. L बराबर क्या होता है दोस्तों, V zero plus U E. तो यल हम लोग का कितना दे दिया है, पंद्रह सेंटीमीटर, क्योंकि देखिए लिखा है नेत्रिका लेंस से एक दूसरे से दूरी पंद्रह सेंटीमीटर, ठीक है। तो यल बराबर दिया यानी कि V zero plus U E बराबर पंद्रह सेंटीमीटर। तो दोस्तों यहाँ पे वी ई बराबर क्या दिया है हम लोग का, पच्चीस सेंटीमीटर, और यू जीरो बराबर ज्ञात करना, you not बराबर ज्ञात करना है। तो नेत्रिका लेंस के लिए क्या होता है, एफ एक बटा F E is equal to एक बटा वी ई माइनस एक बटा यू ई, ठीक है। तो बस यही चीज़ है। तो यहाँ पे हम एफ ई का मान मालूम है और एफ ई का मान मालूम है, यू ई का और वी ई का मान मालूम है, तो यू ई का मान निकल जाएगा। तो यू ई का मान कितना आया, माइनस पाँच सेंटीमीटर। तो यू ई का मान जब यल बराबर V zero plus U E में रखेंगे तो हम लोग का क्या होगा, वी जीरो का मान मालूम चल जाएगा, यानी पंद्रह माइनस पाँच करेंगे तो यानी हम लोग का क्या आएगा, दस सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। तो वही वी जीरो बराबर क्या हुआ है, दस सेंटीमीटर। अभिदृश्यक लेंस के लिए एक बटा क्या होगा, एक बटा V naught is equal to एक, एक बटा वी नॉट वी नॉट एक बटा F naught is equal to एक बटा वी नॉट माइनस एक बटा यू ई, ठीक है। तो वी नॉट का मान मालूम ही है, यू ई का नॉट मालूम ही है, वी जीरो तो आपका मतलब ई नॉट. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा गलती हो गया है, ध्यान दीजिएगा।
यहाँ पे यू नॉट रहेगा, ठीक है, तो यू ई लिखा गया, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो यू नॉट बराबर क्या होगा, एक बटा वी नॉट माइनस एक बटा एफ नॉट, जो कि यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे यू नॉट का वी नॉट का मान मालूम ही चल गया था दस सेंटीमीटर, और वी और एफ नॉट का मान दिया था दो सेंटीमीटर, बस यही रख लेंगे और हम लोग का यू नॉट का भी मान मालूम चल जाएगा minus two point five centimetre. अब आवर्धन क्षमता वाला भी सूत्र ज्ञात किए ऊपर, अभी अभी तुरंत ज्ञात किए हैं दोस्तों। यहाँ पे यम बराबर आवर्धन क्षमता यम बराबर माइनस एफ नॉट बटा एफ ई ब्रैकेट में वन प्लस एफ ई बटा डी, बस उसी सूत्र पे यह लगाना है। तो यहाँ पे देखिए एफ वी नॉट का मान दस सेंटीमीटर माइनस यू, तो ये तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो इसका खत्म, काम खत्म। और डी का मान दिया पच्चीस सेंटीमीटर, एफ ई का मान दे दिया six point two five centimetre. बस इसी को हल कर लेंगे तो चार गुणे पाँच यानी कि यम बराबर बीस, इसमें यानी कि आवर्धन क्षमता इसका कितना होगा, यम बीस होगा, ठीक है। तो दोस्तों अब मिलते हैं अगले वीडियो में, नेक्स्ट डे देखेंगे इसके आगे का हल। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिएगा और लाइक कर दीजिए। आपके एक लाइक से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और भी वीडियो बनाने के लिए और बेस्ट PDF देने के लिए। तो दोस्तों अगर आपने PDF नहीं लिया है तो प्लीज़ पेमेंट करके PDF ले लीजिए, ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले, हम और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको ढूंढ के दें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।